हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं suresh kumar sharma और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। यदि आपके पास किसी भी बैंक में प्रधानमंत्री जन धन योजना का बैंक खाता है तो आपको पता होगा कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत आपके बैंक खातों के अंदर पंद्रह पंद्रह सौ रुपये डाले जा रहे हैं। जिन लोगों के पास भी PMJDY यानी कि प्रधानमंत्री जन धन योजना के बैंक खाते हैं, उन बैंक खातों के अंदर पंद्रह पंद्रह सौ रुपये डाले जाने के लिए अनाउंसमेंट किया गया था। प्रधानमंत्री जन धन योजना के बैंक खातों के अंदर जून के महीने में भी ये पैसा डाला जाना शुरू हो चुका है। तो जून के महीने में भी प्रधानमंत्री जन धन योजना के बैंक खातों के अंदर सरकार खाता संख्या के हिसाब से अलग-अलग दिन पर यह पैसा डाल रही है। तो यदि आपके पास भी प्रधानमंत्री जन धन योजना का बैंक खाता है तो अपनी पासबुक निकाल लीजिए। आपकी पासबुक पर जो आपका खाता नंबर है, आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है, उस नंबर के आधार पर ही आप आपके खाते के अंदर ये jan dhan yojana का पैसा डाला जा रहा है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि कितनी तारीख को आपके बैंक खाते के अंदर ये पैसा जून के महीने में डाला जाना है और कितनी तारीख को आपको उस पैसे को निकालने के लिए जाना है। आप इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे कि किन लोगों के जनधन खातों के अंदर पैसा ये डाला जा रहा है और किन लोगों के जनधन खातों के अंदर ये पैसा नहीं डाला जा रहा है और कितना पैसा डाला जा रहा है और किस-किस तरीके से आप अपने जनधन खाते के अंदर आए हुए पैसे को जाकर निकाल सकते हैं। तो इस पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। तो आइए हम आपको बताते हैं कि आपका जो बैंक खाता नंबर है उस खाता नंबर से ही आपको किस तरीके से पता चलेगा कि किस तारीख को आपके बैंक खाते के अंदर पैसा डाला जा रहा है और कितनी तारीख को आपको उस पैसे को निकालने के लिए जाना है। तो आप अपनी बैंक की जो पासबुक है jan dhan yojana की, उसको अपने हाथ में निकाल लीजिए। तो आपका जो jan dhan yojana का बैंक अकाउंट नंबर है, उस बैंक अकाउंट नंबर का लास्ट का अंक जीरो है या फिर एक है तो आपके खाते के अंदर ये jan dhan yojana का पैसा सरकार पाँच तारीख को डालेगी। और यदि आपका jan dhan yojana का जो बैंक अकाउंट नंबर है लास्ट का उसका अंक दो है या फिर तीन है तो आपके खाते के अंदर छः तारीख को ये पैसा डाला जाना है। और यदि आपके jan dhan yojana का जो बैंक अकाउंट नंबर का लास्ट का अंक चार है या फिर पाँच है तो आठ तारीख को आपके अकाउंट के अंदर ये jan dhan yojana का पैसा डाला जाएगा। और यदि आपके jan dhan yojana का जो अकाउंट नंबर है उसका लास्ट का अंक छः है या फिर सात है तो आपके खाते के अंदर नौ तारीख को ये पैसा डाला जाएगा। और यदि आपके jan dhan yojana का जो खाता नंबर है उसका लास्ट का अंक आठ है या फिर नौ है तो दस तारीख को आपके खाते के अंदर प्रधानमंत्री जन धन योजना का जो पैसा है वो डाला जाएगा। तो यदि आपके पास प्रधानमंत्री जन धन योजना का खाता है तो सरकार आपके बैंक खाते के अंदर जून के महीने में पाँच तारीख से लेकर दस जून के बीच में ये पैसा ट्रांसफ़र करेगी।
यहाँ पर आप मेल भी पढ़ सकते हैं कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत प्रधानमंत्री जन धन योजना के महिलाओं के खाता धारकों के खातों के अंदर पाँच सौ रुपये जून महीने की किस्त बैंकों में भेजी जा रही है। पैसे पूरी तरीके से आपके सुरक्षित हैं। बैंकों में किसी भी तरीके की भीड़ से बचने के लिए आप समय सारणी के अनुसार ब्रांच में जाएं। यानी हमने जो आपको इस वीडियो के अंदर बताया कि आप अपना जो खाता संख्या है उसके लास्ट के अंक अंक से आपको ये पता चल जाएगा कितनी तारीख को आपके खाते के अंदर पैसे डाले जाने हैं। आप पैसा निकालने के लिए उस तारीख के हिसाब से जा सकते हैं। हालांकि आपके प्रधानमंत्री जन धन योजना के खाते के अंदर जिस दिन भी ये पैसा डाला जाएगा तो आपके रजिस्टर मोबाइल पर एक एसएमएस भेजकर आपको बता दिया जाएगा कि आपके jan dhan yojana के खाते के अंदर पाँच सौ रुपये जून के महीने की किस्त डाली गई है। अगर आपके पास रजिस्टर मोबाइल नंबर नहीं है तो आप मिस कॉल के द्वारा पता कर सकते हैं कि आपके खाते के अंदर पैसे आए हैं या नहीं आए हैं। यदि आपके पास इसका एटीएम कार्ड है तो आप एटीएम मशीन पर जाकर किसी भी ब्रांच से अपना ये पाँच सौ रुपये की किस्त निकाल सकते हैं। आप किसी भी ब्रांच से अपने एटीएम कार्ड से ये किस्त निकालते हैं तो आपका कोई भी चार्ज आपके एटीएम मशीन से पैसे निकालने पर नहीं काटा जाएगा। हालांकि कई जगहों पर बैंक अपने कस्टमर्स को ये सहायता राशि पहुंचाने के लिए उनके घर पर इस कैश की डिलीवरी कर रहा है। भारतीय स्टेट बैंक अपने सीएसपी के जरिए कई जगहों पर कैंप लगाकर भी इस पैसे को लोगों तक पहुंचा रहा है। तो यदि आपको इस पैसे की अभी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, तो आपके खाते के अंदर ये पैसा आ जाता है तो आप बाद में इसे कभी भी निकाल सकते हैं। ये पैसा आपके खाते में एक बार आने के बाद फिर आपके खाते से कभी भी कहीं नहीं जाने वाला है। और आपको ख़ास तौर पर यहाँ पर ये ध्यान रखना है, बहुत से लोगों के नीचे मैसेज आते हैं कि हमारे jan dhan yojana का खाता हमारे पास है लेकिन हमारे खाते के अंदर ये पैसा नहीं आया है। तो आपको बता दें कि अप्रैल के महीने में पाँच सौ रुपये की किस्त पंद्रह सौ रुपये में से डाली गई थी, मई के महीने में पंद्रह सौ रुपये में से पाँच सौ रुपये की किस्त डाली गई थी और जून के महीने में अब ये किस्त डाली जा रही है। तो इस तरीके से पंद्रह सौ रुपये प्रधानमंत्री जन धन योजना के खाता धारकों के खाते के अंदर सरकार डाल रही है, लेकिन ये केवल उन्हीं लोगों के खाते के अंदर डाल रही है जो खाते महिलाओं के हैं। तो महिलाओं के प्रधानमंत्री जन धन योजना के खातों के अंदर ही ये पैसा ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तो इस तरीके से आप जून के महीने की पाँच सौ रुपये की किस्त अपनी जाकर रिसीव कर सकते हैं।
I hope friend ये वीडियो आपके लिए जरूर जरूर हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे रेड वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब किया हुआ था तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।